नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर तृप्ति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में। दोस्तों, अगर आपको भी स्किन की कोई ना कोई प्रॉब्लम होती रहती है और बहुत सारे ऑइंटमेंट, बहुत सारी क्रीम, बहुत सारा ट्रीटमेंट लेने के बाद भी, महंगे प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद भी वो जल्दी ठीक नहीं होती, तो बात ये आती है कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ पर है और क्या है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपका जो blood है वो इम्प्योर, जिसकी वजह से हमारी बॉडी हमें क्लियर साइन देती है स्किन प्रॉब्लम के रूप में, जैसे कि स्किन रैशेज़ हो गया, एक्ने हो गया, पिंपल्स हो गया, एलर्जीज होगी, और हम सिर्फ उसे बाहर बाहर से ठीक करते रहते हैं। यानी कि जब भी हम मेडिसिन खाना बंद करते हैं या फिर क्रीम लगाना बंद कर देते हैं तो वो प्रॉब्लम फिर से दोबारा हो जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये वीडियो खास आपके लिए, जिसमें मैं बताऊंगी कि नंबर वन कि कैसे हमें पता चलेगा कि हमारा blood इम्प्योर हो गया है, नंबर टू blood को साफ़ करना यानी कि प्यूरिफाई करना क्यों ज़रूरी है, और नंबर थ्री ऐसे बेस्ट और आसान तरीके जिससे कि आप घर पर रहकर ही नेचुरल तरीके से अपने blood को प्योरीफाई कर सकते हैं। दोस्तों, आप बात करेंगे कि blood प्यूरिफिकेशन यानी कि खून का साफ़ होना क्यों ज़रूरी है। दोस्तों, खून ही है जो हमारी पूरी बॉडी में सर से लेकर पाँव तक यानी कि ब्रेन से लेकर हमारे पैरों तक blood को सर्कुलेट करता है। ऑक्सीजन हो गया, विटामिन्स हो गया, मिनरल्स हो गया, हार्मोन्स हो गया और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो है उन्हें सप्लाई करता है सारे ऑर्गन्स में, सर से लेकर पाँव तक, और वहाँ से carbon dioxide, toxins, waste material को लेकर वापस लंग्स के थ्रू या फिर हमारे किडनी के थ्रू, लिवर के थ्रू बाहर निकालता है। लेकिन जब यही टॉक्सिन, ये वेस्ट प्रोडक्ट जब blood में रह जाते हैं, प्रॉपर तरीके से बाहर नहीं निकल पाते, तो हमें स्किन की प्रॉब्लम होने लग जाती है। हमारे लंग्स, हमारी किडनी, हमारा जो लिवर है वो ढंग से काम नहीं करता, क्योंकि उसके पीछे के कारण भी हम ही हैं। दोस्तों, हमारा ज़्यादातर स्ट्रेस में रहना, ज़्यादातर एंग्री रहना या फिर जेलसी होना, सैड या फिर मेंटल स्ट्रेस, ऐसी बहुत सारी भावनाएं हैं, ओवर थिंकिंग, जिसकी वजह से हमारी blood में बहुत सारे ऐसे सिक्रीशंस होते हैं जैसे कि स्ट्रेस हार्मोन वगैरह, जिससे blood की टॉक्सिसिटी जो है वो बढ़ जाती है। इसके अलावा हमारा लाइफस्टाइल, हैवी डोजेज ऑफ जो एंटीबायोटिक्स हम लेते हैं या फिर स्मोकिंग, अल्कोहल या फिर एक्सेस फूड का इंटेक करना या फिर पानी कम पीना, हमारे खाने की जो इरेगुलर फूड टाइमिंग है उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है, या फिर हम ज़्यादा फास्ट फूड खाते हैं या फिर ज़्यादा स्पाइसी या सॉल्टी चीज़ें खाने लग जाते हैं, या फिर रॉन्ग फूड कॉम्बिनेशन यानी कि हम दूध के साथ, मिल्क के साथ सॉल्टी चीज़ें खाते हैं, या फिर जब भी हम कोई ऐसी सब्ज़ी बनाते हैं मलाई में या फिर दूध का यूज़ करते हैं और उसमें नमक भी डालते हैं, तो इस तरह के रॉन्ग फूड कॉम्बिनेशन की वजह से, इस तरह की लाइफस्टाइल की वजह से हमारे जो ऑर्गन्स हैं blood प्यूरिफाई करने वाले के, जैसे कि लिवर हो गया, किडनी हो गया या फिर लंग्स, वो प्रॉपर अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारा blood जो है वो इम्प्योर ही रह जाता है। दोस्तों, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी बॉडी में जो blood है वो इम्प्योर हो गया है? क्योंकि हमारी बॉडी जो है वो क्लियर साइन देती है, सिम्टम्स देती है स्किन प्रॉब्लम के रूप में, जैसे कि आपको ईचिंग होना, एलर्जी होना, एक्ने या पिंपल होना, रैशेज होना, अर्टिकेरिया यानी कि हाइव जिसे कहते हैं, यानी कि पित्त का हो जाना, या फिर एक्जिमा होना, सोरियासिस होना, आपके पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी की जो एक्सेस हीट है उसकी वजह से होती है, या फिर आपके पेट की जो गर्मी है अगर वो एक्सेस हो जाए तो उसकी वजह से भी ये सारी प्रॉब्लम्स दिखाई देती हैं और जल्दी ठीक नहीं होती। इसके अलावा आपको सर में दर्द रहना या फिर आप बहुत ज़्यादा स्लीपी फील करते हो या फिर आपको बहुत ज़्यादा टायर्डनेस या फिर वीकनेस फील होती है, आपको एक्सेसिव मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग भी हो सकती है या फिर आपके हाथ पैरों में बर्निंग सेंसेशन यानी कि जलन हो सकती है, भूख का कम लगना और इसके अलावा एक्सेसिव हेयर फॉल, ये सारी ऐसी समस्याएँ हैं जो कि blood के इम्प्योर होने की वजह से होती हैं और जल्दी ठीक नहीं होती। अब नंबर थ्री, ऐसे कौन-कौन से आसान नेचुरल तरीके हैं जो कि आप घर पर रहकर ही अपने blood को प्योरीफाई कर सकते हैं और उसकी टॉक्सिसिटी को कम कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर वन जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि डेली दिन में कम से कम पंद्रह मिनट का आप कोई ना कोई एक्सरसाइज, योगा, मेडिटेशन या नॉर्मल वॉक ज़रूर करें। नंबर टू, अगर आपके घर के आसपास नीम का पेड़ है तो उसकी जो फ्रेश लीव्स होती हैं वो ज़्यादा अच्छा काम करती हैं। जो फ्रेश लीव्स होती हैं उसकी चार पाँच लीव्स को खाली पेट ज़रूर खाएँ ब्रेकफास्ट से आधा घंटा एक घंटा पहले। अगर आप उसको नहीं ले सकते हैं तो आप पानी में बॉईल करके नीम की पत्तियों को उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो भी आप blood प्योरिफिकेशन के लिए सिरप या कोई टॉनिक लेते हैं तो उसमें नीम ज़रूर होता है, क्योंकि हमारी बॉडी को नीम जो है वो डीपली प्योरीफाई करता है और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जिसकी वजह से ये आपके blood को जल्द से जल्द प्योर करने का काम करता है। नंबर थ्री, आप अपनी डाइट में जो एसिडिक फूड है, ज़्यादा कार्बोनेटेड वाले कोल्ड ड्रिंक्स हैं, चिप्स हैं, फ्राइड फूड है या फिर पिज़्ज़ा, बर्गर, ये फास्ट फूड वगैरह, इनको कम से कम सेवन करें, जितना हो सके इसको अवॉइड करें। स्मोकिंग को, अल्कोहल, बिस्किट, चॉकलेट, नॉनवेज, इस तरह के बेवरेजेस को ज़रूर अवॉइड करें, जिससे कि आपके जो आपकी किडनी है, लिवर है, ये प्रॉपर अच्छे तरीके से काम कर सके। नंबर फोर, आपको मैं एक बहुत ही अच्छा सुपर ड्रिंक बताने वाली हूँ जिसका आप रोज़ाना चाय के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं खाली पेट, जिससे कि आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। उसका नाम है हिबिस्कस प्लांट टी, यानी कि जो हिबिस्कस होता है, गुड़हल का फूल होता है, उसको आप डेली आप पानी में बॉईल करके उसका सेवन ज़रूर करें खाली पेट। इससे आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन अच्छा हो जाएगा, आपके हेयर में रीग्रोथ होने लग जाएगी, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा blood purifier है। इसके साथ ही अगर आपको मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम होती है एक्सेसिव ब्लीडिंग की, तो उसमें भी आराम मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर जो कूलिंग इफेक्ट है ये आपके पेट की गर्मी को भी शांत रखेगा, आपके एक्ने पिंपल्स को ठीक करेगा। गुड़हल का फूल यानी कि हिबिस्कस, जो कि उसमें बहुत ज़्यादा भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाया जाता है और पॉलीफिनॉल पाया जाता है, जिसकी वजह से ये आपके माइंड के लिए, आपके हार्ट के लिए और आपके blood के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा आप अपने डाइट में रोज़ाना कुछ ना कुछ हेल्दी फ्रूट या फिर वेजिटेबल्स या फिर सैलड ज़रूर शामिल करें। ग्रीन वेजिटेबल्स को शामिल करें, कद्दू हो गया, लौकी हो गया या फिर गाजर हो गया, बीट रूट हो गया जिसे चुकंदर भी कहते हैं, इसका ज़रूर से ज़रूर आप सेवन करें। चाय कॉफ़ी का सेवन कम करें, अल्कोहल का सेवन भी अवॉइड करें। इसके अलावा आप दूध लेते हैं तो उसमें कभी हफ्ते में दो बार आप टर्मरिक मिल्क यानी कि हल्दी वाला दूध पी सकते हैं, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कुछ वेजिटेबल्स ऐसे होते हैं जो कड़वे होते हैं, जैसे कि करेला, उसको आप कम से कम हफ्ते में या पंद्रह दिन में अपनी डाइट में एक बार ज़रूर शामिल करें, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा blood को प्योरीफाई करने। या फिर अदरक का पानी आप ले सकते हैं, उसको गुड़ के साथ या फिर हनी के साथ, ये भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है।
अगर आपको जब भी बीमार होते हैं किसी भी प्रॉब्लम के लिए, सर्दी जुकाम खांसी बुखार कुछ भी आपको होता है, तो तुरंत ही एलोपैथिक मेडिसिन या फिर एंटीबायोटिक के हैवी डोजेस का इस्तेमाल ना करें, कफ सिरप्स को ना पिए, जिससे कि आपकी बॉडी खुद भी अपना काम कर सके बीमारी से लड़ने के लिए। अगर ऐसा होता है तो आप होम्योपैथिक को अपनाएं, जिससे कि आपको कम से कम साइड इफेक्ट में आपको आराम मिल जाए बीमारी से। अगर आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है, अच्छा लगा है, तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप इससे रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।